Hello student, welcome back to the Vision Academy Education. और हम इस वीडियो में आज देखने वाले हैं terminology of sign in mathematics. हम मैथमेटिक्स यूजुअली फंक्शंस और वैल्यूज़ के हम डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ आते हैं हमें, जैसे कुछ वैल्यूज़ पॉजिटिव होते हैं, कुछ वैल्यूज़ निगेटिव होते हैं, पर साथ ही साथ में हमें ये भी देखने को मिलता है कि कुछ कुछ वैल्यूज़ जो होते हैं NON-NEGATIVE होते हैं और NON-POSITIVE होते हैं। तो एक्चुअल में NON-NEGATIVE और NON-POSITIVE values क्या होते हैं, फंक्शंस क्या होते हैं, वो चीज़ें हम इस वीडियो में आज देखने वाले हैं। ओके, तो मैं आपके बात बता दूं, हम लोग जो non positive value non-negative value जो देखेंगे, हम एक्चुअली टू स्टेटमेंट के हिसाब से देखेंगे। तो पहला हमारा स्टेटमेंट ये है कि zero is said to be neither positive और NON-NEGATIVE. तो ऐसे स्टेटमेंट अगर आपको फंक्शंस या किसी सेट के आगे पीछे देखने को मिला, या ऐसे आपको डिफाइन करके बताया गया है कि जो इसमें से जीरो रहेगा वो नाइदर पॉजिटिव रहेगा NON-NEGATIVE रहेगा। और सपोज जो हमारा वैल्यू आया वो आया positive, number is positive if it is greater than zero. तो यहाँ पर अगर कोई भी नंबर पॉजिटिव आया मीन्स that वो जीरो से ग्रेटर है और जीरो के इक्वल बिल्कुल नहीं है, वो जीरो से सिर्फ ग्रेटर है, जीरो से ग्रेटर है और जीरो से इक्वल है। A number is non positive if it is less than और इक्वल टू जीरो। तो वो अगर बताया गया है कि वो नंबर NON-POSITIVE है मीन्स that वो जीरो से लेस है और इक्वल है। Okay, means that number is less than और इक्वल टू जीरो। यहाँ पर जो स्टेटमेंट है zero is said to be both positive and negative, यहाँ पर जीरो को पॉजिटिव और निगेटिव बताया गया है। ओके, तो modify phrases are use to refer to the sign of number. तो इसके हिसाब से जो हमारा पहला स्टेटमेंट है a number is strictly positive if it is greater than zero. तो इनके हिसाब से अगर कोई भी नंबर या कोई भी वैल्यू अगर जीरो से ग्रेटर है मीन्स that वो स्ट्रिक्टली पॉजिटिव है। ओके, दूसरा statement a number is strictly negative if it is less than zero. इसका मतलब ये हुआ कि जीरो से कोई भी नंबर अगर लेस है उसको हम बोलेंगे strictly negative. A number is positive if it is greater than और इक्वल टू जीरो। इस स्टेटमेंट के हिसाब से अगर हमें बोला गया कि नंबर पॉजिटिव आया है मीन्स that वो जीरो के इक्वल भी है और जीरो से ग्रेटर भी है, मीन्स that ये हमारा जो नंबर रहेगा वो जीरो से ग्रेटर रहेगा और जीरो से इक्वल रहेगा, जीरो टू इक्वल रहेगा। Okay, fourth statement a number is negative if it is less than और इक्वल टू जीरो। यहाँ पर अगर कोई नंबर या कोई वैल्यू बताया गया है कि नंबर निगेटिव आया है या नंबर निगेटिव है इस फंक्शन या इस सेट के अंदर, जो नंबर है वो लेस देन जीरो है और इक्वल टू जीरो है, नंबर is less than और इक्वल टू जीरो। सो स्टूडेंट्स, अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल लगा होगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर ऐसा ही कोई डाउट रहेगा या ऐसे कुछ बेसिक डाउट है आपके पास तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, हम उसका जवाब जरूर देंगे, या अगर वीडियो बनाने लायक रहेगा तो हम उस पर वीडियो भी बना देंगे। ओके, तब तक के लिए keep learning and keep growing, take care and bye bye.